जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप सब? तो आशा करते हैं कि आप सब अच्छे होंगे। और आज हम लोग देखेंगे बिहार फायरमैन जो आपका 27 मार्च को एग्जाम होने वाला है, तो उसी के लिए हम लोग आज मास्टर वीडियो देखेंगे हिस्ट्री का, जिसमें आपका हिस्ट्री को तीन पार्ट में कंप्लीट कराया जाएगा। पहले पार्ट में आपको प्राचीन भारत का, दूसरे पार्ट में आपको मध्यकालीन भारत और तीसरे पार्ट में आपका जो है आपका वो आधुनिक भारत कंप्लीट कराया जाएगा। तो टोटल आपका हिस्ट्री के तीन पार्ट में वीडियो आएंगे और ये सारे के सारे जो भी प्रश्न होंगे आपको ये प्रीवियस ईयर का प्रश्न है, तो आप लोग इसको देख लीजिएगा, क्योंकि प्रीवियस ईयर का जो प्रश्न होते हैं आपको कहीं ना कहीं टकराते रहते हैं। तो चलिए हम लोग इसको शुरू करते हैं। आपका यहाँ से पहला प्रश्न है कि भारत में पशुपालन एवं कृषि के प्राचीनतम साक्ष्य कहाँ, यहाँ पर प्राचीनतम साक्ष्य प्राप्त हुए हैं, कहाँ से? तो ये जो साक्ष्य मिला है आपको मेहरगढ़ से मिला है, ठीक। ऑप्शन आप लोग डी कर लीजिएगा। ये मेहरगढ़ कहाँ पर है? तो पाकिस्तान के बलूचिस्तान में है और यहाँ पर जो साक्ष्य मिला हुआ है वो गेहूँ का साक्ष्य मिला हुआ है, ठीक। चलिए दूसरा प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किसको यहाँ पर कैलकोथिलिक यहाँ पर युग भी कहा जाता है? तो कैलकोथिलिक युग किसको कहते हैं? यहाँ से आपका ताम्र युग को कैलकोथिलिक युग भी कहा जाता है, ठीक। ऑप्शन आपका तीन जो है करेक्ट है। चलिए अगला प्रश्न हम लोग का है कि हड़प्पा में मिट्टी के बर्तन पर सामान्यतः किस रंग का उपयोग हुआ था? तो देखिए हड़प्पा में जो सामान्यतः मिट्टी के बर्तनों पर आपका लाल रंग का जो है प्रयोग किया जाता था, ठीक। ऑप्शन आप लोग ए जो है कर लीजिए करेक्ट है। ऊपर से आपका देखिए बर्तनों को दो हिस्सों में करो जो आपको रंग किया जाता था, पहले में ऊपर से होता है जो आपका लाल का था और नीचे का जो कलर होता था उसका काले रंग का होता था, ठीक। चलिए अगला चौथे नंबर प्रश्न हम लोग का है कि सिंधु सभ्यता निम्नलिखित में से किस युग में पड़ता है? तो सिंधु सभ्यता जो है आपको ये आद्य ऐतिहासिक युग में पड़ता है, ठीक। कब से कब तक? तो ये 2500 बीसी से लेकर के यहाँ से ये 600 बीसी तक होता है, ठीक। अगला प्रश्न हम लोग का है कि सिंधु घाटी सभ्यता की सबसे महत्वपूर्ण विशेषता क्या है? तो इसकी सबसे महत्वपूर्ण विशेषता है कि पक्की ईंट से बनी इमारत, वहाँ की जो घर होती थी वो पक्की ईंट से बना हुआ था, ठीक। चलिए अगला प्रश्न हम लोग का है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक हड़प्पा का बंदरगाह है? तो हड़प्पा का एक बंदरगाह कौन सा है? वह है आपका लोथल है, जो कि हड़प्पा का बंदरगाह है, ठीक। ये हड़प्पा कहाँ पर पड़ता है? तो ये आपको गुजरात के अहमदाबाद जिले में पड़ता है और ये भोगवा नदी के किनारे स्थित है, ठीक। चलिए अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस हड़प्पाकालीन स्थल से टेराकोटा का हल प्राप्त हुआ है? तो टेराकोटा का जो हल प्राप्त हुआ है यह आपको वनमाली से प्राप्त हुआ है। वनमाली कहाँ पर है? तो यह हरियाणा में है, ठीक।
अगला प्रश्न हम लोग का है कि निम्नलिखित में से किस हड़प्पन नगर में जूते हुए खेतों का निशान मिला है? तो जूते हुए खेत का निशान आपको ये कालीबंगन से प्राप्त किया गया है। अगला प्रश्न हम लोग का है कि निम्नलिखित में से कौन हड़प्पा और मोहनजोदड़ो के उत्खनन से संबंधित नहीं थे? यानी कि चार व्यक्तियों का नाम दिया गया है, इसमें कौन जो थे कि वो हड़प्पा से उनका संबंध नहीं था? तो ये जो देखिए बी ए स्मिथ है, इनका हड़प्पा से कोई लेन देन नहीं था। चलिए अगला दस नंबर प्रश्न है कि वो यहाँ पर बोगजकोई का महत्व इसलिए था, किस लिए था? तो बोगजकोई का जो महत्व था वह था कि वहाँ जो अभिलेख प्राप्त हुआ है उसमें वैदिक देवी एवं देवताओं का वर्णन मिलता है, इसलिए यहाँ पर ये जो बगज बगज बगजकोई कोई जो है यह महत्व है, ठीक। चलिए अगला प्रश्न है कि प्रसिद्ध दस राजाओं का युद्ध किस नदी के तट पर लड़ा गया? देखिए यहाँ पर प्रसिद्ध जो दस राजाओं का युद्ध है यह आपको परुष्णी नदी के तट पर लड़ा गया था, ठीक। ऑप्शन आप लोग डी कर लीजिएगा। चलिए अगला प्रश्न हम लोग का है कि ऋग्वेद का कौन सा मंडल यहाँ पर पूर्णतः सोम को समर्पित है? तो पूर्णतः सोम को समर्पित है नौवां मंडल, और नौवां मंडल में 114 जो है मंत्र है जो कि ये सभी के सभी सोम को समर्पित है। अगला प्रश्न हम लोग का है कि ऋग वैदिक संहिता का नौवां मंडल पूर्णतः किसको समर्पित है? तो नौवां मंडल आपको सोम और इसके पेय पर नामकृत देवता को जो है समर्पित है। ऑप्शन आप लोग डी कर लीजिएगा। और अगला प्रश्न हम लोग का है कि गायत्री मंत्र किस पुस्तक में मिलता है? तो गायत्री मंत्र जो है यह ऋग्वेद में मिलता है, करेक्ट ऑप्शन तीन है, ठीक। अगला पंद्रह नंबर प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस भारतीय दर्शन ने परमाणु सिद्धांत का प्रतिपादन किया? तो परमाणु सिद्धांत का जो प्रतिपादन किया गया यहाँ पर वैशेषिक के द्वारा किया गया था, ठीक। ऑप्शन आप लोग डी कर लीजिएगा। देखिए वैशेषिक दर्शन के अनुसार सृष्टि का जो निर्माण हुआ है वो अणु से हुआ है, ठीक। और महर्षि जो है कणाद थे, इसी दर्शन के प्रवर्तक थे। अगला प्रश्न हम लोग का है कि महावीर स्वामी का जन्म कहाँ हुआ था? तो महावीर स्वामी का जो जन्म है वह जन्म उनका कुंडल ग्राम में हुआ था। कब हुआ था? तो यहाँ पर पाँच सौ निन्यानवे ईस्वी में उनका जन्म हुआ था। पुराने जब आप पिछले जो N T S C N C R T का बुक देखिएगा तो उसमें आपको पाँच सौ चालीस मिलेगा, लेकिन अब का जो एन सी आर टी का आप बुक देखिएगा तो उसमें आपको पाँच सौ निन्यानवे देखने को मिलेगा, ठीक। तो आपका जो पाँच सौ निन्यानवे है ये करेक्ट है, आप लोग पाँच सौ चालीस याद किए होंगे तो भूल जाइएगा। अगला प्रश्न हम लोग का है कि महावीर जैन की मृत्यु निम्नलिखित में से किस नगर में हुई थी? तो उनका नगर पूछा गया है, तो उनका नगर पावापुरी में हुआ था, ठीक। चलिए अगला प्रश्न हम लोग का है कि भगवान महावीर का प्रथम शिष्य था कौन था? तो उनका प्रथम शिष्य जमाली था, जो कि उनका ही दामाद था।
उन्नीस नंबर प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सबसे यहाँ पर पूर्वकालिक जैन ग्रंथ कहलाता है? तो पूर्वकालिक जैन ग्रंथ आपका कहलाता है चौदह पूर्व कहलाता है। अगला प्रश्न हम लोग का है कि महात्मा बुद्ध ने अपना पहला धर्म चक्र परिवर्तन किस स्थान पर दिया था? तो उन्होंने पहला जो अपना धर्म चक्र धर्म चक्र परिवर्तन सारनाथ में दिया था। ऑप्शन आप लोग भी कर लीजिएगा। और अगला प्रश्न हम लोग का इक्कीस नंबर है कि महात्मा बुद्ध का जो है यहाँ पर महापर्व महापरिनिर्वाण है कहाँ हुआ था? तो उनका जो महापरिनिर्वाण है कुशीनगर में हुआ था। आप लोग राइट आंसर सी कर लीजिएगा, ठीक। चलिए अगला प्रश्न हम लोग का यह प्रश्न है कि त्रिपिटक किसकी धार्मिक पुस्तक है? तो यह त्रिपिटक जो है आता है आपको बौद्ध धर्मों से आता है। इसमें तीन पिटक होते हैं, पहला विनय पिटक, दूसरा शोध पिटक और तीसरे में आपका जो होता है अभिधम्म पिटक, ठीक। तेईस नंबर प्रश्न है कि त्रिरत्न या त्रि, यहाँ पर देखिए त्रिरत्न या तीन रत्न जैसी सटीक ज्ञान, सटीक आस्था और सटीक क्रिया निम्न में से किससे संबंधित है? तो यह तीनों जो भाग है यह आपका जैन धर्म से संबंधित है, ठीक है। आपको याद रखना है जैन धर्म से, इस ऑप्शन में नहीं दिया गया है तो जैन धर्म होगा। चलिए अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सी बात बौद्ध धर्म तथा जैन धर्म में समान नहीं थी? देखिए इसमें से पूछा गया कि कौन सा जो बात है वो बौद्ध धर्म और जैन धर्म में समान नहीं था। तो देखिए गौतम बुद्ध के माध्यम से यहाँ पर देखिए गौतम बुद्ध के मध्यम वर्ग का उपदेश दिया था कि वे मोक्ष के लिए जो है कठोर साधना विश्वास नहीं करते हैं, लेकिन इसके विपरीत है जो है जैन धर्म में है कि महावीर स्वामी ने मोक्ष प्राप्ति के लिए घोर तपस्या तथा शरीर त्याग को आवश्यक माना है। तो यही इस दोनों में अंतर है, ठीक। चलिए अगला प्रश्न है कि बोध गया में बोधि वृक्ष अपने वंश की यहाँ पर इस पीढ़ी का है। देखिए जो किस पीढ़ी का है, तो ये बोधि जो वृक्ष हम लोग देखते हैं वो पांचवी पीढ़ी का है। हालांकि वो जो हम लोग पेड़ देखते हैं वो ओरिजिनल पेड़ नहीं है, वो जो उनका पेड़ था वह जो है आपको कटवा दिया गया था। किसके द्वारा कटवाया गया था? तो एक सम्राट संसाक नाम के जो सम्राट थे उन्हीं के द्वारा नष्ट किया गया था। अभी जो हम लोग देखते हैं ये पाँचवीं पीढ़ी का पेड़ है जो कि अलेक्जेंडर कनिंघम के द्वारा लगवाया गया था। अगला प्रश्न हम लोग का है कि बाबर की गुफाओं का उपयोग किसने यहाँ पर आश्रय गृह के रूप में किया? तो आश्रय गृह के रूप में किया गया था आजीवकों के द्वारा, यानी कि आजीवकों ने बाबर की गुफाओं को आश्रय गृह के रूप में उपयोग किया। और नेक्स्ट प्रश्न हम लोग का है कि आजीवक के संप्रदाय के संस्थापक थे कौन थे? तो आजीवक संप्रदाय के संस्थापक थे यहाँ पर मखली गोसाल थे। कौन थे? मखली गोसाल। अगला प्रश्न हम लोग का है कि पाटलिपुत्र के संस्थापक कौन है? तो पाटलिपुत्र के संस्थापक उदयन है, ठीक, जो कि आपका अजातशत्रु का उत्तराधिकारी था। और ये गंगा और सोन नदियों के संगम पर एक किला बनाकर की थी या पटना नगर की स्थापना।
अगला पॉइंट है कि किस शासक द्वारा सर्वप्रथम पाटलिपुत्र का राजधानी, यहाँ पर पाटलिपुत्र का राजधानी के रूप में यहाँ पर चयनित किया गया, सबसे पहले किसके द्वारा? तो यह किया गया था उदयन के द्वारा, ठीक। चलिए अगला प्रश्न हम लोग का है कि निम्नलिखित में से किस राजा ने पाटलिपुत्र बसाया था? तो पाटलिपुत्र बसाया गया था यह उदयन के द्वारा, ठीक। अगला प्रश्न हम लोग का इकतीस नंबर है कि विश्व का पहला जो है गणतंत्र वैशाली में किसके द्वारा स्थापित किया? देखिए यहाँ पर पहला जो गणतंत्र वैशाली में किसके द्वारा, तो यह स्थापित किया गया था लिच्छवियों के द्वारा, ठीक। अगला प्रश्न है कि मगध की प्रारंभिक राजधानी कौन सी थी? तो मगध की प्रारंभिक राजधानी थी आपका राजगृह, जो को गिरिव्रज के नाम से जाना जाता है, ठीक। अगला प्रश्न हम लोग का है कि अजात शत्रु के वंश का नाम था क्या था? तो अजात शत्रु के वंश का नाम था हर्यक वंश, ठीक। अगला प्रश्न हम लोग का यहाँ पर देखिए कि सैंडोकोटस से चंद्रगुप्त मौर्य की पहचान किसने की? तो देखिए सैंडोकोटस से चंद्रगुप्त मौर्य की जो पहचान किया गया था यह विलियम जोन्स के द्वारा किया गया था। किसके द्वारा? विलियम जोन्स के द्वारा। ऑप्शन आप लोग ए राइट कर लीजिएगा। और अगला देखिए प्रश्न जो है कि ब्राह्मी लिपि को सर्वप्रथम किसने पढ़ा? तो सबसे पहले यह पढ़ा गया था आपका ये जेम्स प्रिंसेप के द्वारा। कब पढ़ा गया था? तो अठारह सौ सैंतीस ईस्वी में पढ़ा गया था, ठीक। चलिए अगला प्रश्न हम लोग का यहाँ से छत्तीस नंबर है कि मेगास्थनीज के पुस्तक का नाम क्या है? तो मेगास्थनीज के पुस्तक का नाम इंडिका है। क्या है? उनके पुस्तक का नाम इंडिका है। चलिए अगला प्रश्न हम लोग का है कि इंडिका का लेखक कौन है? तो मेगास्थनीज। अगला पॉइंट अठारह अड़तीस नंबर है कि मेगास्थनीज दूत था किसका? तो देखिए मेगास्थनीज जो दूत था वह है आपका सेल्यूकस निकेटर का वह दूत था, ठीक, जो कि यह भेजा गया था, यह भेजा गया था यूनानी दूत था, ठीक। ये कहाँ का था? तो यह यूनान का था। अगला प्रश्न हम लोग का है कि अंतिम मौर्य शासक, यहाँ पर देखिए अंतिम मौर्य सम्राट कौन था? तो आपका राइट आंसर होगा बृहद्रथ था, ठीक। चलिए अगला पॉइंट हम लोग का यहाँ से है कि किस अभिलेख में रुद्रा दमन प्रथम की विभिन्न उपलब्धियों वर्णन है, यानी कि वर्णित है? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा ये जूनागढ़ में। कहाँ पर? जूनागढ़ में वर्णित है। और जूनागढ़ कहाँ पर है? तो ये आपको गुजरात में है। अगला पॉइंट हम लोग का है कि निम्नलिखित राजाओं में से किसका जैन धर्म से, यहाँ पर जैन धर्म के प्रति भारी झुकाव था? तो जैन धर्म के प्रति भारी झुकाव था खारवेल, ठीक, यहाँ पर खारवेल राजाओं का था। ये जो कलिंग का शासक था खारवेल, ठीक।
चलिए अगला प्रश्न हम लोग का है कि कलिंग नरेश खरवेल का संबंध, देखिए यहाँ पर कलिंग नरेश खरवेल का संबंध है किससे? तो उसका संबंध है महामेधवावन वंश से और यहाँ पर चेदी वंश से, इन दोनों से उसका जो है संबंध है। तो आप लोग ऑप्शन जो है बी और बी दोनों जो है राइट कर लीजिएगा। और अगला प्रश्न हम लोग का है कि प्राचीन भारत का नेपोलियन किसे कहा जाता है। ठीक, प्रश्न अच्छा है कि ने प्राचीन भारत का नेपोलियन किसको कहते हैं? तो समुद्रगुप्त को कहा जाता है। देखिए यहाँ पर इतिहासकार जो विसेंट स्मिथ ने अपनी रचना all all history of India में समुद्र, यहाँ पर देखिए समुद्र की जो है वीरता का विजय पर मुग्ध होकर उसे भारतीय नेपोलियन की संज्ञा दिया था। तो यह किसके द्वारा? ये विसेंट स्मिथ के द्वारा दिया गया था। चलिए नेक्स्ट प्रश्न है कि गुप्त सम्राट की जिसने हुणों को पराजित किए थे। देखिए हुणों को पराजित किया गया था यह आपको स्कंद गुप्त के द्वारा। ठीक, चलिए अगला पॉइंट है कि किस प्रकार की भूमि को यहाँ पर अपराहत कहा जाता है? तो कहा जाता था, तो अपराहत जो कहा जाता था बिना जोती हुई जंगली भूमि को अपराहत कहा जाता था। ठीक, चलिए अगला प्रश्न है कि चीनी यात्री यहाँ पर सुंगयुन ने भारत की यात्रा की थी, कब से कब किया, कब से कितने इनके कितने समय के बीच में किया था? तो यह जो यात्रा किया था आपको यहाँ पर 515 ईस्वी से लेकर 520 ईस्वी, यानी कि टोटल ये पाँच सालों तक रहा था। ठीक, चलिए और इन्हें क्या किया था? यह आया था आपको बौद्ध धर्म के बारे में जानकारी लेने के लिए। ठीक, चलिए अगला प्रश्न हम लोग का है कि हर्षवर्धन ने यहाँ पर हर्षवर्धन के शासन काल में किस चीनी यात्री ने भारत की यात्रा की थी? तो हर्षवर्धन के शासनकाल में आपको हेनसंग आया होता है। ऑप्शन आप लोग भी कर लीजिएगा। और अगला प्रश्न है कि कलहण के पुस्तक का नाम है क्या है? तो कलहण का पुस्तक का नाम है आपको राजतरंग। देखिए कलहण ने राजतरंगी में कश्मीर का इतिहास के बारे में उन्होंने वर्णन किया है। ठीक, चलिए अगला प्रश्न हम लोग का है कि ओदंतपुर शिक्षा केंद्र निम्न में से किस राज्य में अवस्थित है? तो देखिए जो उदंतपुर शिक्षा केंद्र है यह आपको बिहार में स्थित है। ऑप्शन आप लोग भी कर लीजिए कहाँ पर है ये, ये आपको बिहार में है। देखिए जो अदंतपुर जिले जो उदनापुर भी कहा जाता है उसको, और प्राचीन काल में एक जो है प्रमुख शिक्षा केंद्र था और यह जो है बिहार राज्य में अवस्थित था। और इसकी यहाँ पर इसकी जो स्थापना है वो पाल वंश के प्रथम शासक गोपाल ने किया था। किसने किया था? पाल वंश के प्रथम शासक कौन थे? गोपाल के द्वारा यह किया गया था। अगला प्रश्न हम लोग का, इसमें हम लोग का इस सेट में आपको पचासी प्रश्न लिया गया था। तो इसमें है कि कर्नाट वंश का संस्थापक कौन था? तो कर्नाट वंश के जो संस्थापक था वह थे आपको न्याय यहाँ पर नन्या देव थे। ठीक, ये कब से कब की तक इनका जो शासन था? तो कर्नाट वंश का जो शासन था वह आपको एक हज़ार संतानवे से लेकर के तेरह सौ पच्चीस तक था। ठीक है, आपको याद रखना है एक हज़ार संतानवे से लेकर तेरह सौ पच्चीस तक यह कर्नाट वंश का शासन था, ठीक। और इसमें हम लोग का आज का सेवा यहीं पर समाप्त होता है। और अगला वीडियो होगा तो हम लोग का जो आपका वो मध्यकालीन भारत का होगा। तो हम मध्यकालीन भारत में करेंगे कि आपका जो है सौ से डेढ़ सौ प्रश्न लाने की कोशिश करेंगे, क्योंकि इसमें थोड़ा सा कम आ गया है कुछ रीजन के कारण। तो अगला वीडियो आपको ज़्यादा उसमें प्रश्न देखने को मिलेगा। और चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, और तब तक के लिए थैंक्स। और इसका पार्ट दो आपको जल्द ही मिल जाएगा। तो चलिए।